Hello Friends ! बहुत स्वागत है Remedies & Recipes for you तो आज हम बनाएंगे करेले की सबजी तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं करेले की सबजी करेले को हमने सबसे पहले वाश कर लिया है उसके बाद हम करेले को इस तरह से गुल गुल सेप में काट लेंगे काटने के बाद इसे हम आधा घंटे के लिए नमक पाने में डुबा कर रख देंगे तो अब हम करेले को फ्राइ करेंगे तो उसके लिए हमने तेल लिया है और तेल जब गरम हो जाएगा तब हम इसमें करेला एड़ करेंगे करेले का पानी जो हमने निकाल लिया था और इसको अच्छे से सुखा लिया था करेले का पानी बिलकुल भी नहीं है इसमें और इसको हम 15-20 मिनट तक फ्राई करेंगे तो अब ये हलका सा फ्राइ हो चुका है देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है करेले का और नमक पारी में दुबा करके रखने से जो है इसका कड़वापन थोड़ा सा कम हो जाता है इसलिए हम उसे दुबा करके रखते हैं अब हम इसमें प्यास डालेंगे जिसको हमने काट करके डाला है अब इसे हम अच्छे से पकाएंगे जब ये करेले थोड़े से और फ्राइ हो जाएंगे तब हम इसमें हल्दी पावडर डालेंगे उसके बाद हम धनिया पावडर डाल देंगे थोड़ा सा फिर हम इसमें नमक करेंगे स्वात की अनूसार थोड़ी लाल मीच पौडर डालेंगे कि हम इसमें ंप खड़ी मसाले और सेस्बी कर Rography रहे हैं बस सिंपल मसाला ही यूज कर है उसी से हम इस करेले की सबजी को बनाएंगे तो अब हम इसे थोड़ा सा और फॉरा entre तो अब यह फ्राई हो चुके हैं थोड़े से तो अब हम इसमें टमाटा रैट कर देते हैं फिर इसे थोड़ा से हम पकाने के लिए रख देते हैं इसे हम पास से 10 मिनट के लिए और पकाएंगे अच्छे से तो देखिए अब ये पक गए हैं तमाटर जो भी अच्छे से पक गए है अब इसको हम मिला लेते हैं इस तरह से हम इसे मिलाएंगे तो फाइनली करेली की सब्जी जो है बनकर के तयार हो चुकी है वो भी बहुत कीजिए इस डेप के साथ तो अगर आप इस तरीके से करेली की सब्जी बनाते हैं तो करेली की सब्जी जो है बिल्कुल कड़वे नहीं लगते हैं और बच्चे भी इसे आसानी से खा सकते हैं बिल्कुल ना नहीं कहेंगे बच्चे तो अगर आपको ये रेसिपी जो है जर